Friends, welcome to Career Humsafar, सफ़र कामयाबी तक। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि प्रत्येक दिन हम INDIAN POLITY के एक क्वेश्चन को कवर करेंगे, जिससे आपका GS paper 2 का जो INDIAN POLITY सेक्शन से तीन क्वेश्चन आपको लिखने होते हैं, साथ ही जिनका PSIR ऑप्शन है वहाँ भी तीन क्वेश्चन लिखने होते हैं। तो इस प्रकार से मैं बात करूँ तो यह दोनों सेक्शन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। जैसा कि आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखा होगा तो मोर और लेस टॉपिक्स गेस कर लिए जाते हैं, है ना। तो टॉपिक गेस करने से यह होगा कि हाँ, आप बाउंड्री तो डिफाइन कर पाएंगे, लेकिन यदि इसके पीछे का कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं है तो एग्जाम में जो क्वेश्चन का डिमांड है उसे आप फुलफिल नहीं कर पाएंगे। जैसा कि हमने यह अनुभव किया है कि कोचिंग सेंटर्स में क्या आपको नोट्स दे दिए जाते हैं और कई सारी बुक्स वगैरह को पढ़ने से मना कर दिया जाता है। तो वो तो ठीक है कि हाँ, आपकी एक टाइम एंड एनर्जी की क्या बचत होएगी, लेकिन यदि आपको नोट्स के साथ यदि एक अच्छी डिलीवरी वाली लेक्चर्स मिल जाते हैं, कंसेप्चुअल लेक्चर्स मिल जाते हैं, तब आपकी काम काफ़ी आसान हो जाती है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि आप स्टैंडर्ड बुक नहीं पढ़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा कोचिंग में चीज़ों को लिमिट भी कर दिया जाता है, तो एक फ़ायदा भी है लेकिन एक नुकसान भी है कि एक हमारा जो अंडरस्टैंडिंग है होलिस्टिक वह भी नहीं बन पाता है। तो खैर, अभी टाइम कम है और कम है तो हमें कम टाइम में काफ़ी अच्छा करने का प्रयास करने हैं और इसी के लिए मैंने इस इनिशिएटिव को लिया है। उम्मीद है कि आप हमारे साथ चलेंगे, आप हमें मोटिवेट करेंगे और मैं आपको मोटिवेट करूंगा ताकि हमारा काम आसान होता चला जाए, है ना। तो आगे हम चीज़ों को कैसे कवर करेंगे, और जैसा कि आप देखेंगे सिक्सटी थर्ड का क्वेश्चन देखेंगे या फिर आप सिक्सटी फिफ्थ में देखेंगे, सिक्सटी सिक्स में देखेंगे, तो आपको ऐसा नहीं कि D means, uh, out of the box question आ रहे हैं। क्वेश्चन तो आ रहे हैं वहीं से जो कि INDIAN POLITY है, लेकिन स्टैटिक नहीं, उसमें डायनेमिज्म की ज़रूरत है, है ना। इसमें आपको थोड़े क्या मीन्स अंडरस्टैंडिंग को लेकर करके आना होगा। ऐसा नहीं कि आपसे प्रियम्बल पूछा, उसका फिलॉसफी पूछा, उसके पीछे का कंसेप्ट पूछा और आप पूरा प्रियम्बल को छाप कर करके आ गए, है ना। तो यह सही टेंडेंसी नहीं है। उसी प्रकार से मीन्स जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है up to the mark answer करने के लिए कॉन्सेप्ट पर पकड़ होना ज़रूरी है। हाँ, लेकिन होता क्या है कि बेसिक बातें हम लिख कर करके आ जाते हैं। जैसे कहा जाता है कि जो बिहार के स्टूडेंट्स होते हैं, मीन्स एक जनरलाइज मैं नहीं कर रहा, हमने देखा हुआ है टेस्ट वगैरह में कि पूछा कुछ भी जा रहा है, यदि उन्हें उस टॉपिक के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है फिर भी पाँच पेज लिखने की काबिलियत रखते हैं। कुछ भी लिखने से नंबर नहीं मिलता है। जैसा कि हमने खुद देखा हुआ है कि एक जगह पे एक नंबर दे कर करके लिख दिया गया है कि not relevant answer according to the question. It means क्या कि कॉपी पढ़ा भी जा रहा है। ऐसा नहीं कि हर जगह पे आप जी एस टू में देख रहे होंगे कि ऐसे भी मार्क्स कम ही आ रहे हैं, इसका मतलब क्वेश्चन पढ़ा तो जा रहा है, ऐसा तो नहीं सब भर कर करके आ रहा है। एग्ज़ाम देता है तो लगता है कि हाँ काफ़ी हमने अच्छा लिखा है लेकिन मार्क्स नहीं आ रहे। इसके पीछे कारण यही है कि कुछ भी लिखने से मार्क्स नहीं मिलने को है। और यही कारण से हमें ज़रूरत है कि चीज़ों को हम हॉलिस्टिकली कवर करें, कंसेप्चुअली कवर करें। और जैसा कि पीटी में भी अब आपके ठीक ठाक क्वेश्चन आने को है, है ना, मीन्स उनकी स्टैंडर्ड है जो बढ़ाई जाएगी, और स्टैंडर्ड वाले क्वेश्चन को आप तभी सॉल्व कर पाएंगे जब उसके पीछे के कंसेप्ट को आप अच्छे से क्लियर करे रहेंगे, है ना। तो यदि आप मेंस वाली सेक्शन को कवर करते हैं तो वे जो अच्छे क्वेश्चंस होंगे पूछे जाएंगे वो इजीली सॉल्व हो जाएंगे, और बाकी तो फैक्ट आपका अच्छा है ही। तो कहने का मतलब है कि कंसेप्ट और फैक्ट, है ना, कंसेप्ट और फैक्ट दोनों को हम क्या कर देंगे, मिला कर करके अपने आंसर को, क्वेश्चन के नीड को सेटिस्फाई करने का प्रयास करेंगे। एक अच्छा इंट्रो और एक अच्छा कंक्लूजन देकर करके, है ना, हम चीज़ों को कंक्लूड कर करके आगे बढ़ेंगे। और यह चीज़ कहने में आसान लगती है, है ना, इंट्रो देना, कंक्लूजन लिखना और बॉडी में कुछ भी लिख कर करके आ जाना, ठीक है, ये सब हैं जो कुछ भी लिखना, समझ रहे हैं, आसान हो जाएगा, लेकिन एक अच्छा कंक्लूजन, एक अच्छा इंट्रो बड़ा ही आसान काम नहीं है। यह ओवर द नाइट आपको नहीं आने को है, इसके लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी। हमने यह देखा है कई सारे ग्रुप्स हैं, जैसे कि किस चीज़ के, मीन्स आंसर राइटिंग के, उस जगह पे क्या है कि किसी एक कोचिंग के नोट्स को या दो चार कोचिंग है, है ना, उनके नोट्स को प्रॉपर फॉलो किया जा रहा है। उसमें इंट्रो से लेकर करके हमने देखा हुआ कंक्लूजन तक, है ना, सीधा है जो छाप दिया गया है। तो ऐसा नहीं लगता कि यह एक जनरल आंसर हो गया। और जब जनरल आंसर होगा मीन्स चीज़ें सबकी मोर और लेस दे सेम हो गई, इसका मतलब ये चीज़ें आ जाएगी एवरेज में, और एवरेज से थोड़ा सा हमें ऊपर जाना है।
है ना, तो हमारा सिलेक्शन क्या तय हो जाता है। और यहीं पे आपको काम करना है कि जो लोग एवरेज कर रहे हैं थोड़ा सा हमें ऊपर लेकर करके खुद को जाने, कंफर्ट जोन से बाहर आने हैं और मेहनत करनी है हमें। तो चीज़ों को आप समझ पा रहे होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा, क्योंकि मेंस के आप स्टूडेंट हैं तो चीज़ों को समझ ही रहे होंगे। अब देखिए, हमें चर्चा यह करनी है, यह जो आपको स्क्रीन पे देख दिख रहा है, जो भी मीन्स टॉपिक्स, ये आपके एनसीईआरटी के, कौन से क्लास के, इलेवेंथ क्लास के, है ना। इसमें इस बुक को टेन हेडिंग्स में बांटा गया है, मीन्स टेन चैप्टर्स में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहला है आपका कॉन्स्टिट्यूशन वाई एंड how. और यहाँ से देखेंगे आप सिक्सटी थर्ड में, यदि आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपका एक क्वेश्चन ऐसे ही क्लियर हो जाएगा, what is the difference between constitution and constitutionalism, critically discuss the doctrine of basic structure as enunciated by the Supreme Court of India. Means यहाँ से पूछा गया था कि कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या है, उनमें डिफरेंस पूछा गया था। इसका मतलब है कि दोनों के बारे में यदि जानेंगे तो डिफरेंस इजीली लिख पाएंगे, है ना। फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। लिविंग डॉक्यूमेंट आखिर यह कैसे है? जैसा कि आप जानते होंगे, लिविंग कहने का मतलब क्या, जो परिवर्तन करने की क्षमता रखता हो, जो डायनेमिक हो, स्टैटिक नहीं हो, है ना। तो आप जानते ही हैं कि 105 संविधान संशोधन हो चुके हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। इसका मतलब है कि ज़रूरत के हिसाब से हमारी कॉन्स्टिट्यूशन लगातार चेंज होती रही है। तो लिविंग डॉक्यूमेंट तो है ही, लेकिन क्या आप कुछ भी चेंज ला देंगे? नहीं, है ना। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती बाद 1973 में, है ना, आपका बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट लाया था। इसका मतलब क्या है कि आप जो भी आप पढ़ रहे हैं, मीन्स प्रियम्बल से लेकर करके, मीन्स भाग एक से लेकर करके आप भाग 22 तक पढ़ जाइए, तो क्या वैसे क्वेश्चंस सोल्व हो जाएंगे? नहीं होंगे। इसका मतलब क्या है कि इसके पीछे का जो कंसेप्ट है, इसके पीछे की जो थॉट है, उस थॉट प्रोसेस को अपने अंडरस्टैंडिंग में लाना होगा, चीज़ों को हमें समझना होगा और इसके बेस पे जो क्वेश्चंस विभिन्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं उन्हें हमें कवर करने हैं, फ्रेम करने हैं। तो बात समझ पा रहे होंगे। इसके बाद देखिए आप सबसे नीचे देखेंगे तो यह फिलॉसफी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आखिर जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है इसका फिलॉसफी क्या है, इसके मायने क्या हैं, आखिर इस कॉन्स्टिट्यूशन को लाया गया, बनाया गया, तो आखिर इसका उद्देश्य क्या है, फाउंडिंग फादर फादर्स जो थे वह क्या चाहते थे, किस प्रकार के का इंडिया का यह सोच रखते थे, और जिस प्रकार का सोच रखते थे तो क्या उस प्रकार की इंडिया अभी तक बन पाई है या नहीं। इस प्रकार की चीज़ों को आपको इवेल्युएट करने होंगे। यदि आप इतना कर पाते हैं यकीन मानिए आप काफ़ी अच्छा है ना आंसर राइटर हो जाएंगे। तो केवल लिखने से नहीं, कंसेप्ट आ जाएगा तो आप इजीली लिख पाएंगे और इंट्रो वगैरह काफ़ी इजीली बन पाता है, लेकिन रोट लर्निंग से यह चीज़ें नहीं आने को हैं। इसके बाद देखिए rights in the Indian constitution. तो देखिए हम सब क्या हैं, भारत के नागरिक हैं। तो सिटीजनशिप क्या होता है, जैसा कि आप जानते हो कि जो भारत सरकार है और जो नागरिक हैं इनके बीच के रिलेशन को यह शो करता है। तो एज अ सिटीज़न आपके क्या राइट हैं, और इसके अंतर्गत जैसा कि आप जानते हैं फंडामेंटल राइट, यहाँ से इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आखिर फंडामेंटल राइट है, तो इसमें फंडामेंटल का मतलब क्या है, है ना। आखिर फंडामेंटल राइट जो है यह इसे निगेटिव क्यों माना जाता है, फंडामेंटल राइट फंडामेंटल क्यों है। तो कई प्रकार की चीज़ें यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा एक क्वेश्चन पूछा गया था और सिक्सटी फिफ्थ में कि फंडामेंटल राइट जो है एक हाथ से दिया जाता है और दूसरे हाथ से ले लिया जाता है। अब इसमें लोगों ने क्या किया कि जितना फंडामेंटल राइट याद था सब कुछ लिख कर कर के आ गए, मीन्स देने वाली बात। लेकिन एक पार्ट तो यह भी है ना कि आखिर एक हाथ से दिया गया तो दूसरे हाथ से ले लिया गया, तो लिया कैसे गया फंडामेंटल राइट? इसका मतलब है कि फंडामेंटल राइट हमें जो दिए गए हैं वह एब्सोल्यूट नहीं है, है ना, यह रिलेटिव है, ज़रूरत आने पे इस पे रिस्ट्रिक्शंस लगते हैं, है ना। तो आपको रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस की चर्चा करनी थी यहाँ पे, है ना। तो इस प्रकार की हमें बातों को ध्यान में रखना होगा और हम चर्चा इसमें करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं राइट टू इक्वालिटी है, और इक्वालिटी है फिर भी क्या सभी को इक्वल ट्रीट किया जाता है? नहीं, ज़रूरत के हिसाब से ट्रीट किया जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं वीमेन के लिए रिजर्वेशन है, और भी जो वीकर सेक्शंस हैं सोसाइटी के, है ना, उनके लिए हैं जो आपको रिजर्वेशंस देखने को मिलेंगे, जैसे एससी हो गए, एसटी हो गए, ओबीसी हो गए, ईडब्ल्यूएस हो गए। तो आखिर वह रिजर्वेशन का जो मुद्दा है, है ना, इसका भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही फ्रीडम ऑफ स्पीच है, सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे आ जाता है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन वाली बात तो वहाँ से हो गया, राइट टू लाइफ वाली बात हो गई। इसके बाद है जो आपका सेकुलरिज्म का मुद्दा काफ़ी चलता है, जो कि धार्मिक स्वतंत्रता वाला है। तो कहने का मतलब है कि हमें ऐसा नहीं कि आर्टिकल के फॉर्म में केवल देख लेना है, हाँ आर्टिकल याद होने ही चाहिए, उसमें गलती नहीं होनी चाहिए, लेकिन बियॉन्ड द आर्टिकल जो इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स हैं इन पे हमें काफ़ी अच्छा चर्चा करने होंगे। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो बात है वह क्या है, इलेक्शन एंड रिप्रेजेंटेशन। तो आप देखेंगे टॉपिक को यदि सोच पाएँ तो बड़ा एक अच्छा व्यू देगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम है वह कैसा है, डेमोक्रेटिक। इसका मतलब है कि हमारे यहाँ जो शासन की व्यवस्था है वह क्या है, लोकतांत्रिक है। और लोकतंत्र में क्या जानते हैं कि maximum participation of the people, means लोगों की अधिकतम भागीदारी किसमें, शासन में। और शासन में जो है जनता क्या करती है, अपने प्रतिनिधि को चुनती है और उसके माध्यम से शासन करती है, है ना। तो आखिर हमारे यहाँ जो रिप्रेजेंटेशन है वह मैक्सिमम पार्टिसिपेशन है या नहीं, इसमें जो इलेक्शन कराने की जिम्मा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, या फिर लोकल बॉडी के लिए जो, अ, स्टेट इलेक्शन कमीशन की, तो क्या मीन्स यह अपना काम सही से निभा रही है या फिर पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। तो कई प्रकार की चीज़ें हैं। साथ ही आप देख पा रहे होंगे ईवीएम, ईवीएम टेम्परिंग की मुद्दा आ जाती है यहीं से। फिर इलेक्शन में कई प्रकार की सुधार की बात की जाती है, इलेक्टोरल रिफॉर्म की भी चर्चा की जाती है, एक तरह की वोटर लिस्ट वाली बात है, वन नेशन वन इलेक्शन वाली बात है। तो ये सब यहीं से मुद्दा निकल करके आएँगे। इसका मतलब क्या है कि वह तो करेंट की मुद्दा है, लेकिन उसके पीछे का जो बेस है यहीं से छुपा हुआ है। मीन्स यदि हमारा बेस अच्छा होगा, किसी प्रकार का क्वेश्चन यदि हम से पूछा जाए तो हम इसका आंसर काफ़ी अच्छा कर पाएंगे। इसके बाद देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि गवर्नमेंट जो है इसके तीन ऑर्गन्स हैं। कौन-कौन? तो यह जो है आपके एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशियरी। इसे लेज के फॉर्म में, एल ई जे के फॉर्म में याद रख सकते हैं। L for legislature, executive and judiciary. Legislative law making body है जो कि पार्लियामेंट के संदर्भ में हम चर्चा करते हैं। एग्जीक्यूटिव, इसी में हम प्रेसिडेंट की चर्चा करेंगे, वाइस प्रेसिडेंट की चर्चा करेंगे। इसके बाद आपका पीएम और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर्स हैं, फिर इसी में हम अटॉर्नी जनरल की चर्चा कर लेंगे। तो ये सब आपके किसमें, एग्जीक्यूटिव वाले पार्ट में आ जाएंगे। उसके बाद जुडिशियरी, तो जुडिशियरी जो है वह क्या करता है, जो लेजिस्लेचर कोई लॉ को बनाता है, तो क्या यह कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं, बेसिक स्ट्रक्चर का यह वायोलेशन तो नहीं है। इन सभी बातों की चेक कौन करती है? जुडिशियरी, है ना। तो यहाँ तो हम चर्चा करेंगे ही, साथ ही एग्जीक्यूटिव का काम है कि जो भी लॉ बनाया गया है उसे सही से इम्प्लीमेंट करना। यदि वह इम्प्लीमेंट नहीं करती तो उसे जुडिशियरी फटकार भी लगाती है। और कई बार यह देखा गया है कि एग्जीक्यूटिव के रोल में जुडिशियरी आ गई, जो कि सही नहीं माना जाता है। यानी इन तीनों के बीच आप देखेंगे तो हमारे यहाँ क्या है, सेपरेशन ऑफ पावर है, है ना। सेपरेशन ऑफ पावर, तो ध्यान रखेंगे कि गवर्नमेंट के जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स हैं इनके बीच सेपरेशन ऑफ पावर है, है ना। लेकिन एक क्वेश्चन और भी पूछा जाता है डिवीजन ऑफ पावर। तो डिवीजन ऑफ पावर कहाँ, सेंट्रल, स्टेट और लोकल बॉडी, यहाँ डिवीजन ऑफ पावर है, है ना। लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो सेपरेशन टर्म ध्यान रखेंगे, बाकी हिंदी में तो दोनों का विभाजन ही है। क्लियर है। साथ ही यहाँ पे चेक एंड बैलेंस वाली बात आएगी, यहीं पे टर्म यूज होगा, यहीं से मीन्स हम बात करेंगे जुडिशियल रिव्यू की, जुडिशियल एक्टिविज्म की, जुडिशियल ओवररीच की, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावनाएं होती है, है ना। साथ ही कॉलेजियम सिस्टम क्या है, तो कई प्रकार के मुद्दे हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे फेडरलिज्म, और यह सबसे अच्छा टॉपिक में से एक टॉपिक है। यहीं से आप देखेंगे फेडरलिज्म कहने का मतलब क्या होता है, डिवोल्यूशन ऑफ पावर। इसे सिंपल वे में बोला जाए तो डिवीजन ऑफ पावर। तो डिवीजन ऑफ पावर किसके किसके बीच, सेंटर के, सेंटर हो गए, स्टेट हो गया और लोकल बॉडीज। यानी यहाँ पे क्या है, वर्टिकल डिवीजन है। और वहाँ पे आपने चर्चा किया लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी, वहाँ पे हॉरिजॉन्टल डिवीजन वाली है, है ना। तो यहाँ पे फेडरलिज्म के संदर्भ में मैं बात करूँ तो क्या है कि यहाँ पे सेंटर, स्टेट और लोकल बॉडी, इन तीनों को कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा क्या मिलते हैं, पावर मिलते हैं। और पावर एक जगह सेंटर को, हाँ भले ही ज़्यादा पावर दिए गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि यह केवल और केवल सेंटर के पास पावर है। यहाँ पे पावर को क्या कर दिया गया है, शेयर कर दिया गया है, है ना। तो यह फेडरलिज्म के अंतर्गत हमें पढ़ने हैं। और इंडिया एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पे आपको लोकल गवर्नमेंट देखने को मिलेंगे, है ना, जो कि पावर कहाँ से गेन करता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन से करता है।
तो यहाँ पे क्वेश्चन यह इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यहीं से चर्चा होगी कि जैसे सेंटर और स्टेट के बीच जो झगड़ा का मुद्दा है, लड़ाई का मुद्दा है, जिसमें या तो आपका गवर्नर का पद हो गया है ना, गवर्नर का जो पद हो गया वह हो गया। अब हम पढ़ते क्या है कि पार्ट फाइव और पार्ट सिक्स कर करके पढ़ते हैं, जिसके कारण से हम पीएम को अलग पढ़ रहे हैं, सीएम को अलग कर करके पढ़ रहे हैं। ठीक है, पढ़ने चाहिए, लेकिन आप देखेंगे फेडरलिज्म के कंसेप्ट से उन चीज़ों को देखिए ना, है ना, जिस प्रकार से व्यवस्था की गई है उस व्यवस्था के अकॉर्डिंग देखिए। पार्ट वाइज केवल आपको बांट कर करके पढ़ने से, है ना, क्वेश्चन मीन्स आपकी जो स्टडी का लेंथ होगा काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो जो कि अच्छी नहीं है। तो हम उनकी चर्चा करेंगे, है ना। तो फेडरलिज्म आप समझ पा रहे होंगे। और हमारे यहाँ जो कनाडा का मॉडल अपनाया गया है, यूएस सबसे अच्छा फेडरल गवर्नमेंट का एग्जाम्पल है, तो कैसे है, इन सभी चीज़ों की चर्चा होएगी। इसके बाद लोकल गवर्नमेंट में आपका पंचायती राज व्यवस्था हो गया, फिर आपका इलेक्शन का मुद्दा इधर कहाँ पे, तो अर्बन बॉडी में भी इलेक्शन होने को थे, तो इन सभी चीज़ों की हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। इसके बाद हमने अभी चर्चा किया ही कि कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट है कैसे। इसके बाद फिलॉसफी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का क्या क्या। तो यह हमने ओवरव्यू किया कि हम आगे क्या पढ़ने को है, कैसे कवर करेंगे होलिस्टिक वे में, और आपको कैसे कवर चीज़ों को करने चाहिए। तो आप अपनी राय है जो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए गुड बाय, और पढ़ाई करते रहिए। और मैं कोशिश करूँगा कि आपको कम से कम एक क्वेश्चन, इनमें से दस टॉपिक्स नज़र आपको आ रहे हैं, लेकिन कई सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे इसमें, है ना। तो जो भी मीन्स अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग मैं निकाल पाऊँ, आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट मिलने को है। तो आप बने रहें और आप हमें भी मोटिवेट करते रहें, ताकि मैं कंटिन्यूटी के साथ चीज़ों को मेंटेन कर पाऊँ, क्वालिटी मेंटेन कर पाऊँ, और आप एक अच्छा कंटेंट है जो अपने एग्ज़ाम में डिलीवर करके आएँ और INDIAN POLITY की समझ को काफ़ी आप बेहतर कर पाएँ। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye to all of you.